नमस्कार, मैं डॉक्टर संजेगर, कंसल्टेंट, यूरोलोजिस्ट, एंडरोलोजिस्ट, मानिपाल हॉस्पिल गाज़ेबात आज हम बात करेंगे मेल इंफडरिटी की ये तो सभी जानते हैं कि हमारी सोसाइटी में, हमारी कम्मूनिटी में कई लोग ऐसे हैं जिनके बच्चे नहीं हो पाते या बच्चा होने में कुछ परिशानी का सामना करना पड़ता है लेकिन जायतर ये देखा गया है कि हम सारा का सारा दोश लेडिस पे, जनाना पे, और अरत पे डाल देते हैं ऐसा गलत है हकीकत में क्या है कि आदमी का भी उतना ही रोल है, उतनी ही इंपोर्टन बात है जितना की औरत की है कई ऐसे केस होते हैं जिनमें ये देखा गया है और जाज करने हैं पता पड़ा है कि बच्चा पैदा ना कर पाना इसका कारण जो भी कोई कमी थी वो आदमी के अंदर थी तो हम आज बात करेंगे मेल इंफर्डिल्डी की ये मेल इंफर्डिल्डी क्या है नॉर्मली क्या होता है कि जब कभी भी बच्चा पैदा होता है तो उसमें आदमी और अरत दोनों के इधर का शुक्रानू और उधर का अंडा इन दोनों की रिकार्मेंट होती है और ये दोनों के दोनों जब इन दोनों का मिलन होता है तब बच्चा पैदा होता है अगर किसी वज़े से आदमी के अंदर शुक्रानों में कुछ कमी हो जाए शुक्रानों पूरी तरह बन नहीं पा रहे हैं या वो जो बन रहे हैं वो उनके अंदर कुछ कमी है तो इसी फैक्टर को लेके हम कहते हैं कि आदमी के अंदर कमी है और उसका उप्चार्ट जरूरी है हाँ, इस चीज़ को पकड़ना या इस चीज़ को समझना बहुत जरूरी है तो कभी भी अगर किसी भी दमपती को husband wife को कोई ऐसी समस्य हो रही है कि उनका बच्चा पैदा नहीं हो पा रहा है शुरू में हमें कुछ समय तो जरूर वेट करना चाहिए एक समय देना चाहिए एक natural course में nature को समय देना चाहिए कि जिस समय अपने ही आप से यह हो जाए लेकिन अगर इस current अगर नहीं हो पा रहा तो हमें contact करना चाहिए डॉक्टर्स को ladies को जायतर gynecologist देखते हैं जो उनका evaluation करते हैं लेकिन साथ ही साथ आदमियों को भी अपना evaluation कराना चाहिए यह देखा गया है कि अगर evaluation कराते हैं तो approximately 32-50% cases में ऐसा भी पाया गया है कि आदमी के अंदर कुछ कमी है कुछ ऐसे case भी होते हैं combined कमी होती है यानि कि आदमी में भी और औरत में भी कमी है लेकिन उसमें भी हमें treatment करना पड़ेगा और अगर isolated male infertility factor है तो उसको भी treat करना पड़ेगा सबसे basic test इसमें होता है semen analysis semen analysis क्या है v-ray का microscopic examination होना normally यह three days of abstinence के बाद में करना चाहिए यह तीन दिन परेज तीन दिन का हो और चौते दिन हम इसका sample दें तो वो एक best quality sample आता है उसमें कई सारे factors होते हैं जो check करे जाते हैं जैसे कि semen की quality इसमें आती है उसका pH आता है उसमें liquefaction time आता है और बहुत important चीज होती है counts semen में sperm count क्या है और उसके बाद में आता है sperm की motility swim करने की शमता जैसे कि अगर जब यह जराना शरीर में एंटर करता है शुकरानों को जराना शरीर में एंटर करते हैं तो उनको swim करके उनको तैर करके अंदर अंडर शेय की तरफ यारि यूटरस की तरफ जाना होता है तो यह अगर swim करने की शमता अगर उनकी कम है तो इस कारेंट से भी infertility हो सकती है फिर sperm morphology morphology में किस तरह का वो बना हुआ है उसके अंदर कोई head, tail, defect तो नहीं है यह सब चीजे इसके बाद में कुछ और parameters भी होते हैं जो हम semen analysis में चैक करते हैं जैसे की semen fructose level semen fructose क्या होता है fructose ऐसा एक पदार्थ है जो normally हमारा एक accessory sexual blend seminal vesicle बनाता है और अगर यह सही मातरा में नहीं बन रहा तो इसका मतलब है कि वो इस current से भी male infertile हो सकता है क्योंकि यह जो fructose है यह developing sperm के लिए nutrition का काम करता है और अगर यह नहीं आ पा रहा है तो sperm ढंग से develop नहीं हो पाएंगे और male infertile हो जाएगा basic test होने के बाद में हमें कई बार ऐसा देखा गया है कि आदमी जब आता है तो हमारे पास में यह semen analysis की report लेकर आता है लेकिन डॉक्टर से जब consult करे तो डॉक्टर पूरी तरह से उसकी history ले history लेने का मतलब है कभी उसको कभी कोई पहले कोई दवाई तो नहीं चली कोई बिमारी तो नहीं रही, लंबी बिमारी रही हो जिसकी विज़े से जो ऐसी बिमारी होती है जो हमारे शुक्रणूंग पर असर कर सकती है जैसे बच्पन में अगर किसी को mumps होते है, mumps ऐसे infection है जो यहाँ पर एक gland होता है चेहरे के पास में कान के नीचे परोग्रिट gland होता है, अगर बच्पन में किसी को उसके infection होता है तो उसका असर हमारे testis पे, यानि की under shape गोलियों पर मरदाना under shape पर पर सकता है, और वो उनके अंदर शुक्रणूंग बराने की शम्ता कम हो जाती है तो यह history लेना बहुत जरूरी है कि बच्पन में development कैसा रहा है, secondary sexual characters properly develop हुए और इसके बाद में clinical examination, clinical examination में check करा जाता है, secondary sexual characters के बारे में, उसके link वगरे के check करते हैं, फिर अब check करते हैं testis, इनका proper size है या नहीं है, under developed तो नहीं है, साथ में जो एक नली होती है, जो testis से sperms को बाहर ले जाती है, जिसको हम vast difference बोलते हैं, वो properly developed है नहीं है, वो अगर नहीं है, तो कुछ लगता है कुछ ऐसी congenital problem या पैदाशी problem है तो उस चीज का पूरी जांच होती है ये सब clinical check करने के बाद में, semen analysis की report को compare करने के साथ में, तब कुछ एक idea हमें लगता है कि कहा तकलीफ हो सकती है, करी बार ऐसा भी देखा गया है कि testis का size ही जादा बढ़ा हुआ नहीं है, या secondary sexual character proper developed नहीं है या history लेने पर पता पड़े है कि बच्चे का development proper नहीं हुआ था तो उस condition में ऐसा भी हो सकता है कि कुछ बच्चे को hormonal defect हो या hormone की कुछ कमी हो उस condition में हम hormone का test कराते है मुखे रूप से इसमें hormone FSH, LH, testosterone, proletin, thyroid ये कुछ hormones हैं जो हम testis में कराते हैं इनके अलग लेबिल के इसाब से कुछ idea लगता है कि हमें जो समस्या है वो कहां से है, local है या hormonal समस्या है ये जार्च करने के बाद में और local examination के बाद में फिर हम बात आगे और test पे चलते हैं जोरत पढ़ने पर अगर हमें लगता है कि clinical examination में एक चीज होती है जिसको बोलते है vericocele, vericocele में क्या होता है testis के उपर की नसे, वो कई बर मोटी हो जाती है, इनके अंदर blood इखटा रहने लगता है, blood अगर testis के आसपास जादे देर तक रहेगा तो वहां का जो waterman है वो गरम रहेगा और उससे शुक्राणू पे फरक पड़ता है, उसकी mortality कम हो जाती है इस चीज को clinical examination करने के बाद में हम confirm करते हैं ultrasound से, एक special ultrasound होता है जिसको बोलते है Doppler study इस Doppler study में हमें उन diluted veins के बार में पता पड़ता है ये देखा गया है कि ये diluted veins होना या varicocene होना एक most important या एक महत्मूर्ण कारण है जिसकी उजए से male infertility हो सकती है अगर male infertile है और उसमें ये पाया गया है कि varicocene है तो इसका surgical correction mandatory है यानि कि बहुत जरूरी है ये देखा गया है कि अगर हम varicocene का correction करते हैं तो लग बग 60-70% लोगों में उनके semen parameters यानि कि जो शुक्राणू की कमी आ रही थी या उनके अंदर कुछ और थी motility कम थी वो सुदर जाते हैं और जितने लोगों में सुदरते हैं उन में से 50% को ये वो बाद में conceive कर सकते हैं तो ये देखा गया है कि ये ऐसा factor है varicocene ऐसा factor है कि जिसकी proper time पे proper surgery हो जाए तो बहुत अच्छे results मिल सकते हैं इसके लावा बाकी और चीज़े जैसे एक special ultrasound होता है जिसको हम बोलते हैं transrectal ultrasound transrectal ultrasound से हम अंदर के कुछ जो अंग है या अंदर के जो कुछ organs हैं जैसे कि अभी बात करते हैं semule vesicle या इसके जो नली आती है इसको हम examine कर सकते हैं उसमें कुछ कमी आ रही है तो कई बार ऐसी संभावना होती है कि शुक्राणू बन तो रहे हैं लेकिन वो बाहर नली में नहीं आ पा रहे हैं उस condition में ये transrectal ultrasound बहुत पदद करता है इससे अगर हमें पता पड़ता है कोई ऐसी गांट है या कोई ऐसी चीज है जो रास्ते में रुकावट कर रही है तो उसका operation भी होता है जो दुर्बीन से जाके अंदर से उस गांट को निकाला जाता है या हटाया जाता है रास्ते से इसको हटाने के बाद में देखा गया है कि प्रॉपर रूप से या प्रॉपर तरीके से शुक्राणू हमारे वीरे में आ जाएंगे जब ऐसी कोई सम्मावना होती है कि शुक्राणू नहीं आ रहे हैं और इस operation के बाद में शुक्राणू आते हैं अगर हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देंगे और सिर्फ और सिर्फ ये कहते रहेंगे कि लेडीस ही responsible है infertile couple के लिए तो ये बिल्कुल गलत है आदमी को भी अपना evaluation करना चाहिए है और proper examination, proper evaluation के बाद में अगर कुछ कमी है तो उसको पूरा करना चाहिए करी बार ऐसा होता है कि कुछ कमी नहीं मिल पाती है या कुछ शुक्रानों की मातरा सब fertile है अरे कि जितनी होने चाहिए उतनी नहीं है उस condition में बहुत अच्छी दवाईया आ गई है वो दवाईया उनको जब ये husband या जो मर्द खाते हैं तो उनसे उनको शुक्रानों को कुछ ताकत नहीं मिल सकती है उनको nutrition मिल सकता है कुछ ऐसी दवाईया चो उनके counts बढ़ा सकती है लेकिन जब तक proper evaluation नहीं होगा पता नहीं पड़ेगा तो दवाईय देना ठीक नहीं रहता है इस दवाईय से भी देखा गया कि कुछ अच्छे results आए है तो अगर हम overall देखें तो सबसे जरूरी है कि एक तो जागुरूक होना जागुरूक होना सबसे important है अगर कपल जागुरूक है आदमी दिखाने आ रहा है एंडरोजिस्ट को मिल रहा है फिर उसको clinical examination हो रहा है जरूरत पढ़ने पर relevant investigation blood test है, ultrasound है यह सब चीजों पर अगर उसके अंदर कुछ कमी निकलती है तो उस कमी का proper उपचार चाहें वो दवाईयों से हो चाहें वो surgery से हो, टाइम पर रहने से बड़ा अच्छा इसका treatment हो सकता है हाँ, यह बात और है कि अगर कई बार ऐसा होता है कुछ कमी नहीं निकल पा रही है तो फिर कुछ और method भी है जो एक general infertility के treatment में हम यूज करते हैं तो आज के talk में ही पर समाप्त करता हूँ पस मैं यही चीज रिपीट करना चाहूँगा कि कभी भी infertility couple आए या किसी को भी बच्चा नहीं पैदा हो पा रहा है या बच्चा नहीं पैदा कर पा रहे तो उसमें ladies के साथ साथ में आदमी भी अपना check-up कराएं जिससे कि अगर कुछ कमी आ रही है तो वो time से treat हो जाएं and then they can happily get a child Thank you, Namaskar